हमारा आज का टॉपिक है media buying terms. Media buying basically ads management को जो है वो बोला जाता है, और इसमें ओवरऑल अगर Facebook ads, Google ads, LinkedIn ads और भी जितने किस्म के भी जो है वो हमारे पास एड्स वगैरह होते हैं, एज अ कलेक्टिव टर्म जो है वो आप लोग उसको media buying जो है वो समझ सकते हैं। तो इसके अंदर जब डेली बेस के ऊपर हम लोगों ने एड्स को मैनेज करना है, एड्स के ऊपर जो है वो काम करना है, तो डिफरेंट टर्म्स जो है वो यूज हो रही होती हैं। उन डिफरेंट टर्म्स को जो है वो समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये आगे आने वाले टाइम में जब मैं बेसिकली इन चीज़ों को जो है वो डिस्कस कर रहा हूँ तो उस टाइम पे फिर आप लोगों को प्रॉब्लम होगी कि ये मैंने बेसिकली किस चीज़ का जो है वो नेम ले दिया। तो स्टार्ट करते हैं। पहले हमारे पास होती है Accelerated Delivery. Accelerated Delivery दो किस्म की जो है वो हमारे पास डिलीवरीज जो है वो होती हैं, फेसबुक के ऊपर भी और गूगल के ऊपर भी और इवन लिंक्डइन के ऊपर भी। दो किस्म की डिलीवरीज है, एक होती है Accelerated Delivery और एक होती है Standard Delivery. ठीक है, अब इसमें जो है वो Accelerated Delivery के अंदर जो है वो क्या होता है कि जो भी मेथड या जो भी मीडिया या जो भी प्लेटफॉर्म हम लोग जो है वो यूज कर रहे हैं, तो उसके अंदर एज सून एज पॉसिबल हमारे बजट को स्पेंड करें और जितने ज्यादा से ज्यादा लोगों को हमारा एड नजर आ सकता है तो वो दिखाया जाता है। तो बेसिकली अगर इसकी डेफिनेशन के ऊपर जाएं, डिलीवरी सिस्टम that shows जो भी हमारा एड होगा, shows over ad to as many people as possible in a short period of time। ठीक है, जब जितनी जल्दी जो है वो हो सकेगा, ये बेसिकली जो है वो हमारे एड्स का जो भी बजट होगा उसको यूज करने की कोशिश जो है वो करेगा। अच्छा, जो Standard Delivery जो है वो होता है, इसमें जो है वो क्या होता है, a delivery system that show over ad to people और in a 24 hours period of time। ठीक है, यानी इसमें जो है वो क्या होता है, स्लो स्लो बजट जो है वो हमारा स्पेंड होता जाएगा और इस बजट को वो एक्सटेंड करेगा 24 घंटों के अंदर। तो ये नहीं होगा अचानक से अभी अगर हम लोगों ने ऐड चलाया है तो विद इन एक घंटे के अंदर अंदर हमारा बजट जो है वो खत्म हो जाएगा। तो नॉर्मली हम लोग इन दोनों में से जो है वो Standard Delivery की ऑप्शन को जो है वो यूज कर रहे होते हैं कि हम लोग चाह रहे होते हैं कि मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों को नहीं बल्कि बेसिकली अपने टारगेटेड लोगों को अपना ऐड दिखाना चाहता हूँ, चाहे उसके लिए मुझे जो है वो वेट ही जो है वो क्यों ना करना पड़े। ठीक है, उसके बाद हमारे पास एक चीज होती है एड ऑक्शन। अब जब भी हम लोग कोई अपना एड जो है वो चलाते हैं तो वो बेसिकली जो है वो क्या होता है, ऑक्शन सिस्टम के अंदर जो है वो जाता है, और उसमें बेसिकली हम लोग जो है वो अपनी बिड अमाउंट भी जो है वो डिक्लेयर जो है वो कर रहे होते हैं कि हम लोग किसी भी एड को शो करवाने के लिए, उसके ऊपर क्लिक्स लेने के लिए, इंप्रेशंस लेने के लिए, कन्वर्जन्स लेने के लिए कितनी मैक्सिमम अमाउंट जो है वो पे करने के लिए जो है वो तैयार है। ठीक है, तो ये बेसिकली अगर इसकी हम लोग जो है वो डेफिनेशन पे जाएं तो a component of ad delivery through which we decide how much maximum price we are willing to pay for our ads optimization, again goal, optimized goal इसको कर लें, ऑप्टिमाइजेशन गोल, मैं ऑप्टिमाइजेशन गोल इसको जो है वो रहने देता हूँ। ऑप्टिमाइजेशन गोल क्या हो सकते हैं, क्लिक्स, उसके अलावा इंप्रेशंस हो सकते हैं, इंगेजमेंट्स के लिए हम लोग रन कर सकते हैं, या मेनली कन्वर्जन्स। तो अगेन जब भी हम लोग कोई एड बनाते हैं, क्योंकि एक ही सेम ऑडियंस को सर्व करने के लिए मुख्तलिफ एड्स जो है वो चल रहे होते हैं, तो वो बेसिकली हमारा एड जो है वो ऑक्शन में जाता है, तो उस पर आपकी एड क्वालिटी भी जो है वो मैटर करती है। उसके अलावा हमारे पास जो है वो बेसिकली जो है वो क्या होता है, मुख्तलिफ एडवर्टाइजर्स आपस में compete करते हैं और वहाँ पे जो है वो बेसिकली जो है वो डिसाइड हो रहा होता है कि आप लोग जो है वो इतनी अमाउंट पे करेंगे और इस बेस के ऊपर आपको जो है वो इतनी जो है वो कॉस्ट पड़ेगी। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग जो भी विलिंग है एड ऑप्शन के ऊपर जो है वो पे करने के लिए, तो ये हमारे पास जो है वो आ जाएगा। उसके बाद हमारे पास होती है बेसिकली, अगर हम लोग जो है वो इसको डिस्कस करें तो एड डिलीवरी, अच्छा एड डिलीवरी भी बोल सकते हैं इसको, या एड डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन। अब एड डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन जो है वो क्या होता है, ये भी बेसिकली एक डिलीवरी सिस्टम है जिसमें फेसबुक जो है वो आपका जिस भी ऑप्टिमाइजेशन के लिए या जिस आउटकम को हासिल करने के लिए आप लोगों ने एड जो है वो चलाया होता है, तो उसके लिए जो है वो आपके एड को जो है वो ऑप्टिमाइज जो है वो कर रहा होता है। ठीक है, तो ये बेसिकली क्या है, एड डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन, ये ऐसा सिस्टम है, अगेन डिलीवरी सिस्टम इसको आप लोग बोल सकते हैं, the delivery system आगे जो भी प्लेटफॉर्म होगा, लाइक फेसबुक है, गूगल है, जो भी आप लोग जो है वो प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे let's suppose अभी हम लोग जो है वो फेसबुक यूज कर रहे हैं, तो Facebook uses to determine, अच्छा जी, to determine what outcome you are trying to accomplish based on the objective, optimization and other offsite signal provided in ad setup। ठीक है, तो इसमें जो भी चीज हम लोगों ने जो है वो एज ऑप्टिमाइजेशन गोल, अब ऑप्टिमाइजेशन गोल्स बेसिकली होते क्या हैं मैं ये पहले बता दूं, फिर दोबारा इसके ऊपर आता हूं। एड ऑप्टिमाइजेशन गोल्स, तो पहले एड ऑप्टिमाइजेशन गोल को जो है वो हम लोग डिस्कस करते हैं, फिर आगे चलते हैं। तो एड ऑप्टिमाइजेशन गोल्स जो है वो क्या हो सकते हैं? जस्ट एग्जांपल, आप लोग जो है वो वेबसाइट ट्रैफिक जो है वो लेके आना चाह रहे हैं, या आप लोग जो है वो Leads हासिल करना चाह रहे हैं, या वेबसाइट परचेजेस के लिए एड्स को ऑप्टिमाइज, लाइक आपका ई कॉमर्स बिजनेस है, आप लोग चाहते हैं कि लोग जो है वो एड को जो है वो देखें और एड देखने के बाद जो है वो वेबसाइट के ऊपर जाएं और वहां पे जो है वो परचेज कर लें, या आप लोग जो है वो चाह रहे हैं एफबी के ऊपर आपको मैसेजेस जो है वो लोग सेंड करें वेबसाइट के ऊपर। अगेन पहली ऑप्शन थी वेबसाइट ट्रैफिक, आप लोग जो है वो क्या चाह रहे हैं कि लोग जो है वो आपकी वेबसाइट के ऊपर जाएं, Leads लोग आपका साइन अप फॉर्म फिल करें। वेबसाइट परचेजेस के आप लोग जो है लोग आपकी वेबसाइट के ऊपर जाएं एड्स से और वहां पे परचेज करें। एफबी मैसेजेस, इसके अलावा इंस्टाग्राम डायरेक्ट की ऑप्शन जो है वो आपके पास जो है वो होती है। इसी तरह कुछ हमारे पास पोस्ट होती हैं जिसको सिर्फ और सिर्फ एंगेजमेंट्स के लिए हम लोग ऑप्टिमाइज करते हैं। बाज़ औक़ात सिर्फ और सिर्फ हम लोग वीडियो व्यूज के लिए कैंपेन्स जो है वो चलाते हैं। तो ये डिफरेंट किस्म के हमारे पास एड ऑप्टिमाइजेशन गोल्स जो है वो होते हैं। तो अब अगर इसको हम लोग लिंक करें एड डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन से, तो ये बेसिकली जो है वो हमारे पास क्या है, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसको फेसबुक यूज करते हुए बेसिकली जो भी हमारा आउटकम है, जो हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव यूज किया हुआ है, ऑप्टिमाइजेशन गोल जो है वो यूज किया हुआ है, तो उसको बेसिकली अकम्प्लिश करने की जो है वो कोशिश कर रहा है, ठीक है, उसको हासिल करने के लिए। अगर वेबसाइट ट्रैफिक है तो फेसबुक क्या करेगा, ज्यादा से ज्यादा हमारी एड्स के ऊपर क्लिक्स लाने की जो है वो कोशिश कर रहा होगा। Leads हैं तो Ad Delivery Optimization के जरिए फेसबुक जो है वो कोशिश क्या करेगा कि आप ज्यादा से ज्यादा Leads जो है वो हासिल करें। वेबसाइट परचेजेस के लिए अगर ऑप्टिमाइज किया है तो फेसबुक सिस्टम जो है वो क्या बेसिकली अकम्प्लिश करने की कोशिश करेगा कि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो एड्स के थ्रू आपकी वेबसाइट पे जाएं और उसको परचेज करें। अच्छा, बाज़ औक़ात अब यहाँ पे एक जो है वो मिसकंसेप्शन जो है वो समझ लें, मिसअंडरस्टैंडिंग जो है वो समझ लें कि अक्सर लोग जो है वो क्या कर रहे होते हैं, वो कहते हैं कि अगर मुझे परचेजेस चाहिए तो उसके लिए मैं वेबसाइट ट्रैफिक कैंपेन जो है वो रन कर देता हूँ, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर मेरी वेबसाइट के ऊपर आएंगे तो अल्टीमेटली उसमें जो है वो बायर्स भी होंगे और वो परचेज कर लेंगे। ये हमेशा ऐसे सीन नहीं होता। फेसबुक के पास बेस्ड ऑन इस एल्गोरिथम और डाटा जो लोगों ने प्रोवाइड किया हुआ है, फेसबुक हमेशा हमेशा उसी चीज़ के लिए आपके ऐड को ऑप्टिमाइज करता है जो आप लोगों ने ऑब्जेक्टिव यूज किया हो। लाइक अगर आप लोग वेबसाइट ट्रैफिक जो है वो यूज कर रहे हैं, आपकी ई कॉमर्स वेबसाइट है, तो 1000 क्लिक्स के बाद भी शायद आपको एक भी परचेज ना मिले, 10,000 क्लिक्स के बाद भी शायद आपको एक भी सेल ना मिले। हालांकि आप लोग कह रहे होंगे तो मैंने अपना ऐड तो जो है वो अपनी टारगेट ऑडियंस के लिए चलाया, तो ये कैसे पॉसिबल है कि इतने लोग मेरी वेबसाइट के ऊपर आ रहे हैं, कोई एक भी बंदा परचेज नहीं कर रहा। या जस्ट एग्जांपल 1000 लोग आए हैं तो उसमें से सिर्फ एक सेल दो सेल मुझे जो है वो मिली है, क्योंकि फेसबुक हमेशा उसी ऑब्जेक्टिव के लिए आपकी कैंपेन को ऑप्टिमाइज करता है जिस ऑब्जेक्टिव के लिए आप लोगों ने चलाया। अगर परचेज के लिए जो है वो चलाया होगा तो आपका रिजल्ट्स भी हमेशा इन टर्म्स ऑफ परचेजेस ही जो है वो आएंगे, ठीक है। ट्रैफिक के लिए है तो ट्रैफिक रिलेटेड ही ऑडियंस आएगी जो कि इस चीज़ के अंदर जो है वो इंटरेस्टेड नहीं है कि बेसिकली जो है वो क्या करें कि आपकी वेबसाइट के ऊपर आएँ और परचेज करें। तो ये मिसकंसेप्शन या मिसअंडरस्टैंडिंग को समझना जो है वो लाजमी है कि जिस ऑब्जेक्टिव के लिए भी अपनी कंपेन को आप लोग ऑप्टिमाइज करेंगे, आपकी कंपेन हमेशा और हमेशा उसी चीज के लिए जो है वो चलेगी। अच्छा, अभी अगर नेक्स्ट जो है वो हम लोग चलते हैं तो हमारे पास कुछ लेवल्स होते हैं। पहला होता है campaign level. Campaign level basically जो है वो हमारे पास वो लेवल है जिसके ऊपर हम लोग जो है वो डिसाइड कर रहे होते हैं नॉर्मली अपना कंपेन ऑब्जेक्टिव या ऑप्टिमाइजेशन ऑब्जेक्टिव हम लोग यहाँ पे डिसाइड कर रहे होते हैं।
Decide optimization objective. Like just example, यहाँ पे हम लोग जो है वो डिसाइड कर रहे हैं कि मुझे अपनी इस कैंपेन के जरिए जो है वो मैसेजेस चाहिए, Leads चाहिए, परचेजेस चाहिए या क्या चाहिए। इसी तरह हमारे पास एक होता है ad set level. Ad set level के ऊपर हम लोग जो है वो नॉर्मली जो है वो डिसाइड कर रहे होते हैं। डिसाइड सबसे पहले तो ऑडियंस, कौन कौन सी ऑडियंस होगी, उनकी एज क्या होगी, जेंडर क्या होगा, इंटरेस्ट क्या होंगे, लैंग्वेज क्या होगी, और प्लस प्लेसमेंट्स। प्लेसमेंट्स कहाँ कहाँ के ऊपर हम लोग जो है वो अपना एड जो है वो शो करवाना चाहते हैं। और एक हमारे पास होता है जी एड लेवल। एड लेवल के ऊपर हम लोग जो है वो क्या करते हैं, decide ad format, primary text जिसको एड कॉपी भी बोला जाता है, हेडलाइंस और कॉल टू एक्शन बटन और वेबसाइट लिंक। तो ये सारी चीजें हम लोग जो है वो कहाँ पे डिसाइड कर रहे होते हैं, हम लोग एड लेवल के ऊपर जो है वो डिसाइड कर रहे होते हैं कि बेसिकली जो है वो ये चीजें जो है वो हमारे पास जो है वो होनी चाहिए या हमारी ऑडियंस को जो है वो नजर आनी चाहिए। ठीक है, तो ये हमारे पास जो है वो बेसिक चीजें आ गई। उसके अलावा हमारे पास जो है वो कुछ चीजें जो है वो होती हैं, लाइक अगर हम लोग जो है वो बात करें बिड की, या इसको जो है वो बोला जाता है एडवर्टाइजर। ठीक है, तो ये जो है वो नेम से जाहिर है कि the amount bid, या आप लोग क्या कर सकते हैं, the amount you bid in an ad auction. जो ऑक्शन सिस्टम जो ऊपर हम लोगों ने जो है वो बोला था, तो उसमें हम लोग जो है वो क्या कर रहे होते हैं, जो अमाउंट पुट कर रहे हैं तो वो हमारे पास जो है वो बिड होती है। तो यहाँ पे भी अगर इसको मैं जो है वो डिस्कस करूं, एक हमारे पास होती है ऑटोमेटिक बिड जो है वो इसको बोल लें, और दूसरा होती है मैनुअल बिड। ऑटोमेटिक जो है वो इसमें जब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग डिसाइड करते हैं कि फेसबुक का एल्गोरिथम इसको डिसाइड करेगा। We let the Facebook algorithm decide the bid amount. जबकि मैनुअल में हम लोग जो है वो क्या करते हैं, We put our own bid. तो यहाँ पे मैनुअल बिड में नेम से जो है वो जाहिर है कि हम लोग जो है वो क्या कर रहे हैं, अपनी बिड जो है वो पुट कर रहे हैं कि मैं जो है वो इस अमाउंट से ज्यादा पे जो है वो नहीं कर सकता। अब इसमें भी जो है वो जिस तरह भी यहाँ पे मैंने एक मिसकंसेप्शन, मिसअंडरस्टैंडिंग की बात किया, तो यहाँ पे भी एक यही चीज जो है वो होती है। मैनुअल बिड में जस्ट एग्जांपल आप लोगों ने डिसाइड किया कि मैं जो है वो $5 पर Purchase पे करने के लिए रेडी हूँ, ठीक है। ये मैनुअल बिड आप लोगों ने सेलेक्ट की और आप लोगों ने अपनी तरफ से डिसाइड कर लिया कि जो भी फेसबुक मुझे परचेज ला के दे रहा है मैं $5 से ज्यादा उसको पे नहीं करूंगा। तो आप लोगों ने ये अमाउंट पुट जो है वो कर दी। अब होगा क्या, मोस्ट ऑफ the cases आपकी कंपेन जो है वो रन ही नहीं होगी। क्यों रन नहीं होगी? तो दो तीन मुख्तलिफ किस्म के जो है वो आपके पास रूल्स हैं। सो जस्ट एग्जांपल अगर मार्केट प्राइस थी आपकी $10 पर Purchase, ठीक है, जो हम लोगों ने यहाँ पे डिसाइड किया कि फेसबुक एल्गोरिथम डिसाइड करता है बेस्ड ऑन ये जो एड ऑक्शन जो है वो होती है, जो कि हमें नॉर्मली जो है वो स्टार्टिंग पे जो है वो नहीं पता होती। तो अगर मार्केट प्राइस जो है वो $10 चल रही थी, हमने कहा कि मैं तो सिर्फ $5 पर Purchase जो है वो पे करने के लिए रेडी हूँ, तो हमारा एड जो है वो कभी भी रन नहीं होगा। कोई रीच, इंप्रेशन कुछ भी जो है वो हमारे एड के ऊपर जो है वो नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि बेसिकली जो है वो जो मार्केट प्राइस थी उससे हम लोग जो है वो कम पे कर रहे हैं, ठीक है। मार्केट प्राइस से जब भी आप लोग कम पे कर रहे हैं तो आपका एड कभी भी जो है वो नहीं चलेगा। तो इसके लिए बेस्ट प्रैक्टिस ये है, स्टार्टिंग में आपने ऑटोमेटेड बिड ही जो है वो इसको रहने देना है। फिर उसके बाद जो है वो आपको पता चल जाए कि अभी मार्केट प्राइस जो है वो ये चल रही है। सो जस्ट एग्जांपल आपको पता चल गया कि मार्केट प्राइस जो है वो ये चल रही है, तो आप लोग नेक्स्ट टाइम पहले डिसाइड करो मैंने $9 पर Purchase जो है वो रन करना है। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो है वो क्या होगा, मार्केट प्राइस हमारे पास जो है वो ये चल रही हो, तो इसकी बेस के ऊपर जो है वो इसका एल्गोरिथम जो है वो तलाश करेगा और ज्यादातर चांसेस है हमें $9 पे भी सेल्स मिलना शुरू हो जाएंगी। उसको मजीद ऑप्टिमाइज करते हुए हम लोग $8 के ऊपर भी लेके आ सकते हैं। लेकिन मार्केट प्राइस अगर $10 है और हम लोग जो है वो कहें नहीं तो मैंने तो $2 पे करना है, 3 करना है, 4 करना है, तो फिर वो जो है वो हमारी कभी भी कंपेन रन जो है वो नहीं होगी। अच्छा, एक Leads का हमारे पास अक्सर जो है वो क्वेश्चन आता है, Leads बेसिकली जो है वो क्या होती है? तो Leads बेसिकली कोई भी एक लीड है, when When a person willingly submit their personal information to us या over business, normally in exchange for some valuable thing, ठीक है, जिसको नॉर्मली लीड बेट बोला जाता है, that's called lead. अब इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ जी। लीड क्या होती है? जब कोई भी पर्सन हंसी खुशी अपनी मर्जी से अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो हमें दे रहा है, लाइक हम लोगों ने कोई भी एक फॉर्म जो है वो पुट किया हुआ था अपनी वेबसाइट के ऊपर या फेसबुक एड्स के थ्रू ही, और वो पर्सन उसको फिल कर देता है और लाइक अपना नॉर्मली जो है वो क्या होता है, पर्सनल इंफॉर्मेशन जो है वो उसकी अगर हम लोग जो है वो डिस्कस करें तो नेम, ईमेल, फोन नंबर जो है वो होता है, नेम, ईमेल, फोन एटसेट्रा, ठीक है। तो हंसी खुशी अगर वो अपनी हमें ये इंफॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड कर रहा है तो इसको जो है वो बोला जाता है लीड। और नॉर्मली ये अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो हमें क्यों देते हैं? क्योंकि हम लोग एक्सचेंज में जो है वो उन्हें कोई ना कोई बेनिफिट प्रोवाइड कर रहे होते हैं, लीड बेट जो है वो प्रोवाइड कर रहे होते हैं। अब लीड बेट पे एक दफा आ जाए तो लीड बेट जो है वो क्या होती है, या कोई भी वैल्यूएबल थिंग जो है वो valuable thing, like just example sometime जो है वो क्या होता है, कोई डिस्काउंट ऑफर है, या जो है वो जस्ट एग्जांपल वैसे ही ऑफर है कोई, या कोई ई बुक जो है वो हम लोग उनको दे रहे हैं, कोई चेक लिस्ट जो है वो उनको प्रोवाइड जो है वो की जा रही है, और इसके अलावा कोई फ्री ऑफर, फ्री भी है, ठीक है। तो ये इस तरह की डिफरेंट ऑफर्स होती हैं जो हमारी क्लाइंट या हमारी टारगेट ऑडियंस को जो है वो लग रहा होता है कि ये बड़ी बेनिफिशियल चीज़ है, मुझे जो है वो ये लाजमी लेनी चाहिए। तो उस चीज़ को बेसिकली लेने के लिए लोग क्या करते हैं, अपनी फिर पर्सनल इंफॉर्मेशन हमें जो है वो सेंड करते हैं, जिसको हम लोग मार्केटिंग पर्पस के लिए जो है वो यूज किए कर रहे होते हैं। तो नॉर्मली ये जो लीड बेट होती है ये डिजाइन भी अपनी टारगेट ऑडियंस के लिए की जाती है और ऑफर भी अपनी टारगेट ऑडियंस को जो है वो की जाती है। ये नहीं होता कि जस्ट एग्जांपल क्या जी एक सॉफ्टवेयर बनाने वाली कंपनी है, वो लीड बेट जो है वो प्रोवाइड कर रही है कि आप लोग जो है वो ये शूज की सेल है, इसके लिए हम लोग जो है वो वाउचर दे रहे हैं, तो उसमें बिल्कुल इररेलेवेंट ऑफर है। अगर सॉफ्टवेयर बनाने वाली कोई कंपनी है तो उसकी लीड बेट जो है वो क्या होगी, ट्रायल वर्जन होगी।
उसमें वो क्या कर रहे हैं, बेसिकली आपको ट्रायल प्रोवाइड कर रहे हैं और आप लोग उस ट्रायल को लेने के लिए अपनी नेम, ईमेल, फोन नंबर जो है वो उनको प्रोवाइड कर रहे हैं। अब ये कंपनी टू कंपनी डिपेंड करता है, कुछ लोग सिर्फ नेम ईमेल ले रहे होते हैं, कुछ सिर्फ नेम फोन नंबर ले रहे होते हैं, कुछ जो है वो आपके से तीनों चीजें नेम, ईमेल, फोन नंबर जो है वो ले रहे होते हैं, और कुछ लोगों ने नेम, ईमेल, फोन नंबर के साथ जो है वो लीड क्वालिफिकेशन क्वेश्चन भी जो है वो पूछा होता है, ताकि उन्हें पता चल जाए कि इसमें से कौन लोग हैं जो हमारी प्रोडक्ट को आगे नेक्स्ट टाइम अफोर्ड भी कर सकते हैं कि नहीं। सो जस्ट एग्जांपल, सॉफ्टवेयर बनाने वाली कंपनी वो आपके पास आई, उसने कहा जी मुझे Leads चाहिए और Leads में हम लोग as a lead bait provide कर रहे हैं ट्रायल वर्जन हमारे सॉफ्टवेयर का एक माह के लिए। तो जब आप लोग उसको साइन अप करते हैं तो उसमें जो है वो नॉर्मली आपसे जो है वो आपकी कंपनी डिटेल्स पूछ रहे होते हैं, कंपनी डिटेल्स होगी, सम टाइम जो है वो लोकेशन आपकी जो है वो पूछ रहे होते हैं। इसके अलावा just example number of employees जो है वो आपसे पूछ सकते हैं, नंबर ऑफ एम्प्लॉइज आपके जो है वो कितने हैं। इसके अलावा प्रीवियसली जो CRM system वगैरह जो है वो यूज कर रहे हो, तो इस तरह के मुख्तलिफ लीड क्वालिफिकेशन क्वेश्चन जो है वो इस फॉर्म के अंदर जो है वो एम्बेड होते हैं, जिसके अंदर बेसिकली जो है वो उन्हें पता चल जाता है कि इसमें से हमारी टारगेट ऑडियंस कौन सी है और इररेलेवेंट ऑडियंस जो है वो कौन सी है, क्योंकि इररेलेवेंट ऑडियंस को आप लोग जो है वो यहाँ से नहीं निकाल सकते। तो ये बेसिकली हमारे पास जो है वो अगेन डिफरेंट चीजें हैं जिनको आप लोगों ने जो है वो कंपेन्स बनाते हुए जो है वो समझना है, ठीक है। तो ये हमारे पास जो है वो अच्छा Leads आ गई। Leads की भी आगे जो है वो दो तीन टाइप है। एक होती है हमारे पास इंस्टेंट फॉर्म Leads, एक हमारे पास होती है कन्वर्जन Leads. अच्छा, कन्वर्जन को भी हम लोग जो है वो डिस्कस करते हैं। कन्वर्जन क्या होती है, पहले इंस्टेंट फॉर्म Leads और कन्वर्जन Leads को डिस्कस करने से पहले मैं आ रहा हूँ कन्वर्जन के ऊपर। कन्वर्जन क्या होती है, any valuable action on our website that platform. Platform में क्या है, जो भी हम लोग जस्ट एग्जांपल फेसबुक, गूगल वगैरह कुछ भी जो है वो यूज कर रहे हो, या लिंक्डइन है, टिकटॉक भी इसी के अंदर आ जाते हैं। Any valuable action on our website that platform will ट्रैक, ठीक है। ट्रैक के लिए अब हमारे पास होता है पिक्सल। तो एक चीज से दूसरी चीज, दूसरी चीज से तीसरी चीज निकलती जा रही है। पहले मैं फिलहाल इसको जो है वो एक्सप्लेन कर दूं। कन्वर्जन क्या है, जस्ट एग्जांपल आप लोग जो है वो चाह रहे हैं कि लोग मेरी वेबसाइट के ऊपर जाएं और वहां पे जाके जो है वो परचेज करें, तो वो आपकी एक कन्वर्जन होगी। अगर आप लोग चाह रहे हैं लोग मेरी वेबसाइट के ऊपर जाएं, at least add to cart ही कर लें, तो वो भी एक कन्वर्जन है आपके पास। अगर आप लोग जो है वो जस्ट एग्जांपल जा रहे हैं, लोग आपकी वेबसाइट के ऊपर जो है वो जा रहे हैं और वहां पे जाके जो है वो कर रहे हैं, क्या नाम लेते हैं, चेकआउट, इनिशिएट चेकआउट जो है वो कर रहे हैं, तो वो भी एक जो है वो कन्वर्जन एक्शन जो है वो हमारे पास आता है। तो ये तमाम चीजें कन्वर्जन जो है वो कहलाती हैं। तो इंस्टेंट फॉर्म लीड्स की अगर जो है वो बात करें तो इसमें जो है वो क्या होता है, a small pop up form that Facebook will provide during lead generation campaign। अगर हम लोग जो है वो लीड जनरेशन कैंपेन जो है वो चला रहे हैं तो उसके अंदर हमारे पास एक ऑप्शन जो है वो मौजूद होती है कि हम लोग जो है वो एक छोटा सा फॉर्म फेसबुक के ऊपर ही जो है वो बना लें, ताकि जो है वो बेसिकली लोगों को फेसबुक जो है वो छोड़नी ना पड़े, ठीक है। और अगर कन्वर्जन लीड की जो है वो मैं बात करूं तो ये बेसिकली क्या होता है, वेबसाइट साइन अप या रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ठीक है। तो वेबसाइट के ऊपर कन्वर्जन का लफ्ज जब भी आएगा तो वो अगेन वेबसाइट के ऊपर जो है वो हमारे पास जो है वो जाएगा। अब क्वेश्चन है कि इन दोनों में से बेहतर, अच्छा एक और हमारे पास होता है मैसेंजर लीड्स भी होती हैं। मैसेंजर लीड्स के अंदर जो है वो क्या हो रहा होता है, we are asking questions in Messenger. Messenger के ऊपर ही आपसे सबसे पहले आपका नेम फेसबुक से नॉर्मली मिल जाता है, तो नेम नहीं जो है वो पूछा जा रहा होता है। ईमेल आपसे जो है वो पूछ रहे होते हैं और फोन नंबर जो है वो आपसे जो है वो पूछ रहे होते हैं। मेन दो टाइप्स हमारे पास यूज होती हैं, इंस्टेंट फॉर्म लीड्स और कन्वर्जन लीड्स। तो दोनों की अगर जो है वो हम लोग जो है वो बात करें कि दोनों में से बेस्ट कौन सा है, तो ये बेसिकली जो इंस्टेंट फॉर्म लीड्स है, मोर क्वांटिटी ऑफ लीड्स। तो इसमें जो है वो क्या होता है, हमारे पास लीड्स की क्वांटिटी जो है वो ज्यादा होती है, लो प्राइस लीड्स यहाँ से हमें मिलती हैं, लो प्राइस लीड्स, ठीक है। और लाइक अगेन जो मेन चीज है वो क्या होता है, ये नेटिव है, यानी कि लोगों को उस फॉर्म को फिल करने के लिए या उस ऑफर को हासिल करने के लिए जो है वो फेसबुक को छोड़ना नहीं पड़ता। लेकिन अगर हम लोग जो है वो इसकी बात करें तो इसमें जो है वो बेसिकली जो है वो क्या होता है, मोर क्वालिटी ऑफ लीड्स होती है, Leads क्वालिटी जो है वो हमारे पास हाई होती जो है वो ज़्यादा होती है और इसकी प्राइस भी जो है वो हाई होती है। लाइक अगर आपको जो है वो 3-4 डॉलर की लीड जो है वो इंस्टेंट फॉर्म से जो है वो मिल रही है, तो यहाँ पे शायद 10-15 डॉलर की जो है वो होगी। और ये नेटिव जो है वो नहीं होती। People need to leave Facebook या प्लेटफॉर्म जो भी होगा for filling that form, form को फिल करने के लिए जो है वो उन्हें फेसबुक जो है वो छोड़नी पड़ती है। तो ये बेसिकली लीड के अंदर जो है वो मुख्तलिफ किस्म की हमारे पास टाइप आ जाती हैं। तो जब भी आप लोग कंपेन्स के थ्रू अपनी ऑडियंस को अपनी वेबसाइट के ऊपर जो है वो भेज रहे हैं, तो हमें वहां पे फेसबुक या गूगल और वेबसाइट दोनों के दरमियान में हमें लिंक क्रिएट करना होता है। लाइक फेसबुक के लिए हमारी जो वेबसाइट है वो बेसिकली थर्ड पार्टी जो है वो वेबसाइट है, जिसको फेसबुक डायरेक्टली उसके डाटा को एक्सेस नहीं कर सकता, ना गूगल कर सकता है। तो फिर वहां पे हम लोगों ने जो है वो क्या करना होता है, वहां पे पिक्सल इंस्टॉल करना होता है। तो पिक्सल बेसिकली क्या होता है, small piece of code that allow Facebook to track data या track visitors on our website। तो ये एक छोटा सा जो है वो कोड है जो हम लोगों ने जो है वो क्या करना है, वेबसाइट के हेडर के अंदर जो है वो इसको पेस्ट करना है। जैसे ही हम लोग जो है वो वेबसाइट के हेडर के अंदर इसको पेस्ट करके सेव कर देते हैं, तो बेसिकली फेसबुक और वेबसाइट का आपस में लिंक जो है वो बन जाता है। और ये कोड क्या करता है, जितने भी विजिटर्स हमारी वेबसाइट के ऊपर जो भी एक्शंस परफॉर्म कर रहे हैं, ये फेसबुक को सेंड करना शुरू कर देता है। तो लाइक अगेन अगर हमारी एक ई कॉमर्स वेबसाइट है, उसके लिए जो है वो ये क्या डाटा फेसबुक को जो है वो सेंड कर रहा होगा। So just example, total visitors कितने थे, उनमें से एड टू कार्ट कितने लोगों ने जो है वो किया, उनमें से चेकआउट कितने लोगों ने किया और कितने लोगों ने परचेज जो है वो किया। और इसी तरह जस्ट एग्जांपल अगर लीड जनरेशन है तो Leads कितनी क्रिएट हुई हमारी वेबसाइट के ऊपर, सर्चेस कितनी हुई, या अभी मैंने आप लोगों को बताया वेबसाइट कंप्लीट रजिस्ट्रेशंस जो है वो कितनी हुई। तो ये जितने भी जो है वो इवेंट हमारे पास जो है वो होंगे, ये सारे के सारे जो है वो ये फेसबुक को भेजना शुरू कर देगा। और इसका बेनिफिट जो है वो क्या होता है कि हम लोग जो है वो मुख्तलिफ किस्म की ऑडियंसेस फेसबुक के ऊपर जो है वो बना सकते हैं, रीटारगेटिंग ऑडियंस जो है वो फेसबुक के ऊपर बना सकते हैं, उसकी बेस के ऊपर लुक अलाइक जो है वो ऑडियंसेस बना सकते हैं। अक्सर आप लोगों ने जो है वो देखा होगा कि आप लोग जैसे कोई एक वेबसाइट विजिट करते हैं तो फेसबुक के ऊपर थोड़ी देर के बाद आपको जो है वो मुख्तलिफ किस्म के एड्स जो है वो नजर आना शुरू हो जाते हैं। वो एड्स बेसिकली जो है वो कहाँ से आ रहे होते हैं, वो आपको ट्रैक कर रहे होते हैं कि आपने कोई एक स्पेसिफिक वेबसाइट अभी विजिट की है और बैक एंड पे उसके जो है वो कंपेन्स चल रही होती हैं कि जैसे ही लोग मेरी वेबसाइट विजिट करें तो उसको ये फलाने वाला एड जो है वो नजर आना शुरू हो जाए। तो उस पॉइंट के ऊपर जो है वो बेसिकली क्या होता है, हमारे एड्स जो है वो ट्रिगर होना जो है वो शुरू हो जाते हैं और अगेन एड्स ट्रिगर के बाद जो है वो क्या होता है, हमारे एड्स उन लोगों को जो है वो नजर आना जो है वो स्टार्ट जो है वो हो जाते हैं। तो नेम से जाहिर है अगर आप CPR जो है वो चेक करें तो कॉस्ट पर रिजल्ट है, ठीक है। तो ये बेसिकली या CPA भी इसको जो है वो बोला जाता है, दोनों में जो मर्जी बोल लें। तो ये बेसिकली है क्या, the cost that you will be charged every time when the action is taken, ठीक है। अब just example cost per result, अगर हम लोग जो है वो परचेजेस के लिए कंपेन को ऑप्टिमाइज कर रहे हैं तो ये चेंज होके हो जाएगा कॉस्ट पर Purchase. अगर हम लोग जो है वो Leads के लिए कंपेन्स को ऑप्टिमाइज कर रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा जी, कॉस्ट पर लीड। अगर जो है वो हम लोग मैसेजेस के लिए कंपेन्स को ऑप्टिमाइज कर रहे हैं तो यही चेंज होके हो जाएगा कॉस्ट पर मैसेज। अगर हम लोग ट्रैफिक कंपेन चला रहे हैं, क्लिक्स के लिए जो है वो कर रहे हैं कंपेन्स को ऑप्टिमाइज, तो ये क्या हो जाएगा, कॉस्ट पर क्लिक। अच्छा, ये जो कॉस्ट पर क्लिक होता है इसको CPC भी जो है वो बोला जा रहा होता है, ठीक है। CPC again ऊपर मैंने डिस्कस कर लिया, कॉस्ट पर जो है वो क्लिक होता है और इसी के साथ कुछ टर्म्स होती हैं, एक होता है CPM, इनको मैं लिख भी देता हूँ, कॉस्ट पर क्लिक। CPM जो होता है हमारे पास कॉस्ट पर मिली इंप्रेशंस, मिली को 1000 जो है बोलते हैं, तो नॉर्मली हम लोग जो है वो क्या कहते हैं, कॉस्ट पर 1000 इंप्रेशंस। इसी तरह एक होता है CTR, CTR बोला जाता है जी क्लिक थ्रू रेट, ठीक है। क्लिक थ्रू रेट, कितने इंप्रेशंस के बाद जो है वो हमें क्लिक्स जो है वो मिल रहे हैं, तो उसको आप लोग जो है वो क्लिक थ्रू रेट भी जो है वो बोलते हैं। इसी तरह आगे नेक्स्ट एक चीज यूज होगी ROAS, जिसको बोला जाता है रिटर्न ऑन एड स्पेंड, के जितनी अमाउंट हम लोगों ने एड्स के ऊपर जो है वो स्पेंड की उसका रिटर्न जो है वो हमें क्या जो है वो मिला। तो इसको सिंपली एक एग्जांपल से मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। सो जस्ट एग्जांपल, आपने एड्स रन की और आपको जो है वो 500 की सेल्स मिली, ठीक है, और आपने अमाउंट जो है वो स्पेंड की थी एड्स के ऊपर जो है वो $100, तो आपका जो रिटर्न ऑन एड स्पेंड होगा वो होगा 5, यानी हर एक डॉलर जो आप लोगों ने एड्स के ऊपर स्पेंड किया उसका रिटर्न आपको जो है वो 5 मिल रहा है, यानी 5 गुना जो है वो आपको रिटर्न मिल रहा है। इस तरह एक होती है ROI। ROI जो है वो हमारे पास होती है return on investment. Return on investment में जो है वो क्या होगा, रिटर्न तो हमारे पास अगेन उसी एग्जांपल को मैं लेके चलता हूँ कि $500 की जो है वो सेल आई, लेकिन इन्वेस्टमेंट अब जो है वो क्या होती है, इन्वेस्टमेंट की अगर जो है वो बात करें, आपने $100 जो है वो एड्स के ऊपर लगाया, फिर किसी एडवर्टाइजर को भी हायर किया था, $50 उसको दिया, आपकी प्रोडक्ट की जो है वो कुछ ना कुछ कॉस्ट भी जो है वो बनती थी, वो आप लोगों ने जो है वो ऐड कर दी, प्लस आप लोगों ने जो है वो क्या किया, ग्राफिक डिजाइनर को भी जो है वो कुछ पे किया, उसके बाद शिपिंग कॉस्ट जो है वो आप लोगों ने पे की, ठीक है। तो जितने भी एक्सपेंसेस होंगे वो सारे आप लोगों ने ऐड करने के बाद यहाँ पे जो है वो जो भी अमाउंट बनेगी वो आप लोगों ने पुट कर देनी है। लाइक आपके पास अभी जो मैं एग्जांपल जो है वो लेके चल रहा हूँ उसके मुताबिक जो है वो आपका अमाउंट जो है वो बन रही है 280, 500 डिवाइड कर देना है 280 के साथ उसको, तो आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आ रहा है 1.7, ठीक है, 1.7। तो अगर जो है वो ये पॉजिटिव होगा ROI, तो मतलब आप लोग जो है वो प्रॉफिट के अंदर जो है वो जा रहे हैं, सिंपल सी जो है वो चीज है प्रॉफिट, ठीक है। अगर ये जो है वो 1 से कम होगा तो इसका मतलब है आप लोग जो है वो लॉस के अंदर जो है वो जा रहे हैं, ठीक है। अगर जस्ट एग्जांपल ये क्या होता है जी, यहाँ पे मैं जो है वो एडवर्टाइजर कास्ट, इसी एग्जांपल को मैं दोबारा नीचे लिखता हूँ, आपको जो है वो सेल्स ही जस्ट एग्जांपल जो है वो हुई है 200 की, लेकिन आपका जो है वो एक्सपेंस 280 था। तो आप लोग क्या करेंगे, अगर इसको जो है वो डिवाइड करें तो ये तकरीबन अब बनती है 0.71, तो अब क्योंकि ये लेस देन 1 हो गया तो आप लोग जो है वो लॉस के अंदर जो है वो चले गए, आपके बिजनेस को जो है वो लॉस। तो ये अगेन अंडरस्टूड बात है कि अगर जो है वो आपका रिटर्न जो है वो ज्यादा आ रहा है इन्वेस्टमेंट या एक्सपेंसेस से, तो आप लोग प्रॉफिट में, अगर कम है तो लॉस के अंदर आ रहे हैं। तो ये नॉर्मली कंपेन्स की परफॉर्मेंस देखने के लिए हम लोग ROAS को देख रहे होते हैं, ठीक है, और ओवरऑल बिजनेस की परफॉर्मेंस को देखने के लिए हम लोग ROI को जो है वो डिस्कस कर रहे होते हैं।